कि अलो फ्रेंट्स दोस्तों आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हम आपको आज इस वीडियो में दिखाने जा रहे हैं कि कैसे मिक्सर ग्राइंडर का ये काप्लर को छेंज किया जाता है ये जो काप्लर देख रहे हैं अब यह पूरा सब गल गया है अब हम लोग इसको चेंज करेंगे सबसे पाहले आपको कोई स्कूरूब ड्राइबर या फिर कोई लोह काराड ऐसे लेना होगा ताकि आप इसको ऐसे आराम से कर यहां पर प्रेस कर सेगे और बेहतर हुए यहां पर आपकोई कपरा ले ले कि आपको कपरा लेना होगा कोई बी कपरता कि आप उसका प्रे को यहां पर राक सके ताकि यह वो प्लास्टिक का दो बोर्ड आ सक आपको इसको खराबी नहां फिर उसको इसको एसे ढुकान आए और इसको आहिस्ता इस्ते से दबाना है ऐसे से देखिए लिए चारों तरफ से दबाना हैंगे ताकि यह आराम से निकल जाएगा इसको तोरना नहीं है फ्रेंड्स याद रखीएगा तो देख सकते हैं फ्रेंड्स देख सकते हैं कि कैसे इसका यह जो अंदर का लोक है आप गल गया है यह पूरा राउंड दिसमाज लिए हो गया यहां पर लॉक ये तो दोस्तों आप इसको सबसे पहले ये जूल और है इसको अच्छे बारी की से साफ कर देना है कोई चूरी वागर ऐसे अगर प्छूरी हो चाकु से इसको साफ कर दे ताकि आप यहां पर कि यह भी कुक लाएंगे तक इसाट जाएगा इससे अच्छे से पिर इसको अच्छे से पोंच दे कपरे से अच्छे से पिर उसके बाद आपको दोस्त अच्छे से लिए जो नय वाला जो है जो आप खरिद के लाएं उसको आप देख लीजएगा यहां पर आपको फेवी कुट चिपकाना है कि एक कोई भी फेवी कुक ले लिजिएगा बजार में बहुत सरा फेवी कुक मिल रहा है 5 रुपे या 10 रुपे का होता है इसको इसको अंदर डालना है फेवी कुक को फिर यहां पर भी अब थोरे थोरे दे फिर इसको थोरे दर सुखाए फिर इसके बाद फ्रेंस इसका घाट से घाट को मिलाना है यहां पर फ्रेंस अब इसको यह घाट से घाट मिला कि आपको जोर से दबना है यह को पूरा प्रेस करना जोर से ताकि आपको यह साइट में यहां पर देख साथ हलका हलका बिलेक कलर दिखाई दे रहा है मतलब आपका पूरा रोट उपर आना चाहिए इसके घाट के उपर तक पिर आप इसको थोरे दिर तक रहने दे तो दोस्तों ऐसे मिक्सर ग्राइंडर का कापलर को एसे फिक्स किया जाता है कोई भी अगर आपको खराब हो तो इसको पैसे चैंसे कर सकते हैं आपको दुकांदार के पास जाकर बीना वजाए से 500 रुपया पे करने की जुरूरत नहीं है श्रीफ आपको एक आपलर वाजार से खरीद कर लाना होगा और फिर आप घर पर इस और आल अराम से फिक्स कर सकते हैं फेव कुश के सारे जो फेव को कर दो